है गाइस कैसे हैं आप लोग काफी अच्छे हैं आपकी एक्जाम के फिर प्रशन भी बहुत अच्छे तरीके से चल रही होगी मैं आपका स्वागत करता हूं कॉमेट सी पारचारा में और लेक्टर स्टार्ट करते हैं उसके पहले मैं आपको कुछ चीज़ें बताना चाहूं सब्सक्राइब करना है आप को करना कैंगे अपर क्लिक करे आपको ड़ेंगे और एक चैनल का मेंबर बनसकते हैं और यहां पर वाटसाप लिंक के ओपर क्लिक करे नो已经 कMore जोकि exclusively इंno के लिए बनाय गया और Now, what benefit you will get if you will take this membership option, you will get assignments for free of cost, आपको free of cost solved assignments मिलेंगे, जिनको आपको देखना है, लिखना है और जमा करना है, दूसरा आपको जो benefit मिलेगा, वो आपको मिलेगा कि आपको low cost, यहाँ पी एक तरीके से notes मिल जागा, अगर आप हमारे पास से notes खरीदते हैं, हाला कि हमारे वीडियो सफिसेंट हैं, वीडियो देखकर आप examination में अच्छे marks लाद होगे, आपको notes के आवशकता नहीं पड़ेगी, ठीक है न, पर फिल भी अगर आप लेना चाहें, आपको 40% discount पर मिल जागा, साथ ही साथ, आप हमारे 24-7 chat group के साथ जुड़ सकते हैं, आप इसे ही payment करेंगे, नीचे की तरफ आएंगे, आपको यहाँ पर WhatsApp का link शो करेंगा, इस लिंक के ऊपर click करके आपको हमारे group को join करेंगे, जब भी आप study करें, कोशिच करें कि हमारे playlist में आए, हमारे playlist में आने के लिए आपको हमारे चैनल के ऊपर जाना होगा, चैनल के ऊपर चलो फिर आगे topic के तरफ चलते हैं, जो कि है difference between the NBFC and banks, so सबसे पहला जो यहाँ पर difference बताया गया है, वो यह है, कि एक NBFC accept नहीं कर सकते, demand deposit, अपने को demand deposit का मतलब का मतलब होता है, demand deposit का मतलब होता है, savings account, savings account में जो आप पैसे जमा करते हो, पैसे deposit करते हो, उसको यहाँ पर यह आप नहीं कर सकते, demand deposit means savings account और current account, देखो current account को भी आप में मैंशन किया है, current account generally business plans के लिए होता है, तो current account भी आप NBFC में जा करके नहीं खोल सकते हो, ठीक है न, तो वो भी possible नहीं है, second point of difference जो है, लेकिन bank में possible है, यहाँ नहीं मतलब bank में possible है, difference में यह भी आपको लिखना है, दूसरा point है, it is not a part of the payment and settlement payment system which includes clearing houses, services like facilities like NEFT, RTGS, IMPS, आपने तीनों का नाम सुना हो, national electronic, you know, fund transfer, real time gross settlement, RTGS, IMPS, Indian money payment system, ऐसे कुछ करके है, तो यह तीनों का इस्तेमाल जो है, नहीं होता है, लेकिन bankों में होता है, because यह जो है, कोई payment या भी settlement system का हिस्सा नहीं है, NBFC payment या settlement system का हिस्सा नहीं है, जिसके अंदर NEFT, RTGS, IMPS का settlement हो, या फिर payment हो, so that is why it is a different thing, and banks are different thing, banks में इन सारी चीज़ों का इस्तेमाल होता है, NEFT, RTGS, IMPS का इस्तेमाल होता है, ठीक है, तीसरा point है, It cannot issue check books to its customers, अब NBFC का जो customer होगा न, उनको आप check issue नहीं कर सकते, तो आप अपने customers को check भी issue नहीं कर सकते, Because you are not a bank, but banks at the same time, they can do, banks कर सकती है, ठीक है, difference में आपको ही देखो, यहाँ पर सिर्फ न, NBFC के बारे में बोला गया है, पता नहीं क्या दिक्कत है इन लोगों को, banks के बारे में बोला ही नहीं है, तो जो भी यहाँ पर बोला रहे है कि आप नहीं कर सकते हो, bank वो सारी is, the deposit insurance facility of DICGC is not available for NBFC depositors as it is available to all the bank depositors, तो आपको पता है ना कि हर ATM card पे आपको insurance मिलता है, हर bank account पे आपको insurance मिलता है, तो उस bank account के तो इस insurance मिलता है, वो insurance जो है DICGC के तहत आपको provide किया जाता है, तो NBFC के depositors को यह facility नहीं मिलती है, whereas bank depositors को यह facility मिलती है, है, so these are the major four differences between the NBFCs and the banks, I hope you have liked this video, अगर आपको पसंद आया है, तो like करें, share करें अपने दोस्तों के साथ, subscribe करें हमारे चैनल को और bell icon दबा दे, अगर आपको किसी topic के उपर video बनवाना है, जो कि especially members के लिए है, वो भी कर सकते हैं, अपने जो member रही है, वो भी on-demand lecture का फाइ को, bye-bye, thank you.